चावल और सूजी से तो बहुत डोसे बना लिए। आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से एकदम क्रिस्पी और instant dosa, जिसमें ना तो हम सोडा ऐड करेंगे, ना ही इस बैटर को रेस्ट के लिए रखना है। इंस्टेंट क्रिस्पी डोसा बनकर के तैयार होगा।
ये सुनिए इसकी आवाज़, क्रिस्पी बना है ना?
तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत से ऐसे टिप्स हैं जिससे ये डोसा क्रिस्पी बनेगा। और इसी के साथ हम एक टेस्टी चटनी बनाएँगे। तो चलिए गेहूँ के आटे से क्रिस्पी डोसा बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके लिए चटनी बना लेंगे और चटनी बनाने के लिए हमने एक पैन में वन टेबल स्पून लिया है मस्टर्ड ऑयल। तेल के गर्म होते ही हम इसमें जीरा ऐड करेंगे और आठ से दस ये प्याज ऐड कर देंगे, पाँच से छः लहसुन की कली और दो तीखी वाली हरी मिर्च।
हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक ही अदरक का टुकड़ा ऐड किया है। छः से सात करी पत्ता ऐड करेंगे और दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं जिन्हें चॉप करके रखा है। प्याज और टमाटर को हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। प्याज और टमाटर के ऊपर की जो स्किन है उसे हमें हल्का सा रोस्ट करना है, तो फ्लेम को हमने हाई पर रखा है। और देखिए अब इनका कलर चेंज होने लगा है, तो इसमें ऐड करेंगे हम 10 से 12 पुदीना के पत्ते और टू टेबलस्पून फ्रेश हरा धनिया ऐड करेंगे, जिसमें मैंने स्टैम्प भी ऐड कर दी है। बस अब फ्लेम को बंद कर देंगे और इन सबको ठंडा होने देते हैं। और जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएं तब हम इन्हें एक मिक्सर जार में डालेंगे और साथ ही थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर देंगे और इन सबको दरदरा पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इन्हें हल्का दरदरा पीसा है, आप चाहे तो इनका फाइन पेस्ट भी बना सकते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी चटनी बन करके तैयार हो जाएगी। अब हम फटाफट से गेहूं के आटे से बना लेते हैं डोसा। यहाँ पर हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है, इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। और जो आटा है ना वो मैंने स्ट्रेन करके लिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे, वन टीस्पून जीरा ऐड करेंगे और वन टीस्पून ही चिली फ्लेक्स ऐड किया है। इससे कलर थोड़ा सा अच्छा हो जाता है। अब हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और आटे का एकदम पतला घोल बना लेंगे। एक कप आटे के लिए मैंने यहाँ पर टू एंड हाफ कप पानी ऐड किया है। पानी थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करें जिससे कि आटे में लम्स नहीं पड़े। तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके मैंने इसमें पानी ऐड किया है। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे इसमें टू टेबलस्पून फ्रेश हरा धनिया, टू टेबलस्पून यहाँ पर ग्रेटेड carrot ऐड करेंगे। आप चाहें तो इन्हें स्किप भी कर सकते हैं, आप अपनी पसंद से कोई भी सब्जी इसमें ऐड भी कर सकते हैं। और बस इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये बैटर बन करके तैयार है। ये देखिए ये थोड़ा सा थिक है तो मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी ऐड किया है। टोटल हमने यहाँ पर टू एंड हाफ कप पानी ऐड किया है इस बैटर को बनाने के लिए।
अगर बैटर को थोड़ा सा थिक रखेंगे तो आटे का जो nashta हम बना रहे हैं वो क्रिस्पी नहीं होगा, वो सॉफ्ट रहेगा। तो और इस बैटर को हमें रेस्ट के लिए नहीं रखना है। और इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने डोसा तवा लिया है। आप नॉनस्टिक तवे पर भी इसे बना सकते हैं। उसका जो प्रोसेस है आप वीडियो के एंड में देख सकते हैं। यहाँ पर तवे को हमने हाई फ्लेम पर गर्म कर लिया है और थोड़ा सा पानी के छींटे देकर तवे को फिर से क्लीन कर लेते हैं। अब हम इसके ऊपर बैटर डालेंगे तो पहले साइड से बैटर ऐड करेंगे और फिर बीच में। और ये देखिए कितनी अच्छी जाली बनी है, तो जालीदार ही बनेगा। अभी हमने फ्लेम को हाई पर रखा था। बैटर डालने के बाद फ्लेम को मीडियम टू हाई पर कर दिया है और इसे ऊपर से ड्राई होने देंगे। और देखिए जब ये ऊपर से ड्राई हो जाए तब हम इसके साइड से और इसकी जाली में थोड़ा-थोड़ा घी डालेंगे, जिससे ये डोसा क्रिस्पी बनेगा। अब ये डोसा ब्राउन होने लगा है तो हम फ्लेम को बिल्कुल लो पर रख देंगे और इस डोसे को क्रिस्पी कर लेंगे। अगर आप फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे तो डोसा क्रिस्पी नहीं होगा। और देखिए अब इसने साइड्स छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसे फ्लिप करके एक से दो मिनट के लिए हम दूसरी साइड से भी इसे क्रिस्पी कर लेंगे। आप चाहें तो इसे एक ही साइड से कुक करके भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने से ये थोड़ा सा और क्रिस्पी हो जाता है। और तैयार है आटे का क्रिस्पी डोसा या चीला, जो भी आप कहें। बहुत बहुत टेस्टी बनता है, एकदम लाइट होता है। एक बार ज़रूर से बनाकर देखिएगा। और इसके साथ जो हमने चटनी बनाई है वो बहुत टेस्टी बनी है। तो इस तरीके से हम सभी डोसे बना लेंगे। वो नॉन स्टिक तवे पर बनाएंगे। ये देखिए सेम प्रोसेस से पहले हम इसके ऊपर ऑयल डालेंगे, ऑयल को क्लीन करेंगे और फिर पानी के छींटे देकर इस तवे को क्लीन कर लेंगे। फ्लेम को अभी हमने हाई पर रखा है। अब हम बैटर डालेंगे, पहले साइड से बैटर डालेंगे और फिर बीच में। बैटर डालने के बाद फ्लेम को मीडियम पर करेंगे और जब ये ऊपर से ड्राई होने लगे तब हम इसके साइड्स में और इसकी जाली में घी डालेंगे। था तो सभी के कमेंट आए थे कि नॉन स्टिक तवे पर डोसा चिपक जाता है। चिपकेगा ज़रूर, लेकिन फ्लेम को लो पर रखेंगे तो वो आसानी से उतर भी जाएगा। अब देखिए हमने उसके ऊपर घी डाल दिया है और ये डोसा ब्राउन होने लगा है। तो फ्लेम को बिल्कुल लो पर रख देंगे और इस डोसे को कुक होने देते हैं। ये देखिए ये अच्छे से ब्राउन कलर का हो चुका है। तो अब हम इसे फ्लिप कर लेंगे और ये देखिए नॉन स्टिक तवे पर भी ये डोसा बहुत ही क्रिस्पी बना है। अब दूसरी साइड से भी इसे हल्का सा कुक कर लेते हैं और ये तैयार है आटे से बना ये क्रिस्पी डोसा।
recipe पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब बटन है ना उस पर क्लिक करें और तो आप ही इसे बनाइए और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.